अब अगर हम न्यादर्श के आकार की बात करें तो संपूर्ण अनुसंधान की प्रक्रिया में न्यादर्श का जो आकार होता है, यानी जितनी इकाइयों का हम चयन करते हैं, बहुत सारी इकाई मतलब बड़ा न्यादर्श और थोड़ी सी इकाई मतलब छोटा न्यादर्श, कहीं ना कहीं ये जो न्यादर्श का आकार होता है वो पूरे अनुसंधान की प्रक्रिया के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। आइए न्यादर्श के इस आकार को हम पार्टन की एक परिभाषा से और अधिक स्पष्ट करते हैं। पार्टन के अनुसार किसी सर्वेक्षण में सर्वोत्तम आकार का न्यादर्श वह होता है जो कार्य क्षमता, प्रतिनिधित्व, विश्वसनीयता तथा लोच की आवश्यकताओं को पूरी करता है। न्यादर्श इतना छोटा होना चाहिए कि आवश्यक खर्चों की बचत हो तथा इतना बड़ा हो कि आवश्यक न्यादर्श संबंधी अशुद्धता ना हो। पाटन का कहना है कि आकार जो है वो न्यादर्श का जो आकार है वो अनुसंधान के लिए बहुत आवश्यक है, क्योंकि वो छोटा सा एक जो न्यादर्श का आकार रहता है वही उस पूरे अनुसंधान के लिए का प्रतिनिधित्व करता है, कार्यक्षमता को भी वो बताता है, विश्वसनीयता भी उसी पर आधारित है। तो यहाँ पर है कि न्यादर्श बहुत बड़ा नहीं होना चाहिए, छोटे न्यादर्श से काम चल जाए तो ज़्यादा सही है, क्योंकि हम जितना बड़ा न्यादर्श लेंगे उतना ज़्यादा हमको समय, श्रम और धन का अपव्यय करना पड़ेगा। लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि इतना बड़ा हो कि आवश्यक न्यादर्श संबंधी अशुद्धता ना हो। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि न्यादर्श इतना छोटा भी ना हो कि जो हमको जानकारी उस पूरे समूह के लिए चाहिए थी वो पर्याप्त मात्रा में ना मिल पाए, लेकिन इतना बड़ा भी ना हो कि अनावश्यक रूप से बहुत सारा समय, श्रम और धन उस पर अपव्यय करना पड़े। तो ये तो रही न्यादर्श के आकार की बात, लेकिन बहुत से तत्व होते हैं जो न्यादर्श के इस आकार को प्रभावित कर देते हैं। आइए देखते हैं कौन-कौन से तत्व होते हैं जो न्यादर्श के आकार को प्रभावित करते हैं। पहली बात अगर हम करें तो समग्र की सजातीयता जो होती है, यानी समूह अगर एक ही तरह का है, सिर्फ स्त्री है उस समूह में, सिर्फ पुरुष है उस समूह में, या हम साक्षरता पर बात करते हैं तो सिर्फ शिक्षित लोग हैं या सिर्फ अशिक्षित पर हम अनुसंधान कर रहे हैं, तो ये सजातीयता वाली बात हो गई। तो समग्र की जो सजातीयता है वो कहीं ना कहीं न्यादर्श के आकार को प्रभावित करती है। कैसे करती है कि अगर समग्र सजातीय है तो छोटे न्यादर्श से भी काम चल जाता है। जैसे सिर्फ 50 पुरुष हैं, उस पर हमको अनुसंधान करना है तो 50 में से किसी 10 को हम दैव निदर्शन के आधार पर चयन कर सकते हैं।
लेकिन अगर ये समग्र विजातीय है तो हमने देखा कि हमारा काम कितना अधिक बढ़ जाता है। फिर हमको क्या करना पड़ता है, हमको समूह में बंटवारा करना पड़ता है, उस समूह से फिर हमको इकाइयों का चयन करना पड़ता है। तो हमने ये भी देखा कि समूह में बंटवारा करना, अगर विजातीय समूह है तो उनको अपने विजातीयता के आधार पर अलग-अलग समूह में बंटवारा करना कितना कठिन काम होता है। किस चीज को आधार माने, किस योग्यता को आधार माने, आय को आधार माने, किस आधार पर हम उस समूह का विभाजन करें। उसके बाद अगर हमने समूह का विभाजन कर दिया तो उस अलग-अलग समूह में से कैसे न्यादर्श का चयन करें, बराबर करें, अनुपातिक रूप में करें या किसी अन्य आधार पर करें। तो यहाँ पर दो बातें आती हैं कि अगर समग्र सजाती है तो छोटा न्यादर्श बहुत अच्छा होता है, बहुत आसानी से हम न्यादर्श का चयन कर सकते हैं। लेकिन अगर विजातीय है तो जाहिर सी बात है कि समूह के आधार पर चयन हमको करना पड़ेगा और उस कंडीशन में जो न्यादर्श का आकार होगा वो बड़ा हो जाएगा। तो ये सजातीयता या विजातीयता न्यादर्श के आकार को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करती है। दूसरी अगर हम इसके प्रभाव की बात करें तो वर्गों की संख्या। अब अगर हम वर्गों की संख्या की बात करते हैं, अगर वर्ग बहुत सारे बन गए, वर्ग यानी कि अगर हम समूह की बात कर रहे हैं, जैसे अभी हमने बहुत सारे एग्जाम्पल्स देखे, अगर समूह बहुत सारे बन गए, एक उदाहरण से हम देख रहे हैं, यहाँ पे देखते हैं कि कितने समूह है हमारे, कितने वर्ग है, स्त्रियों का वर्ग है, पुरुषों का वर्ग है, 18 वर्ष से कम उम्र के बालकों का समूह है, बालिकाओं का समूह है, 60 वर्ष से ऊपर के वृद्धों का समूह है। तो ये कितने सारे वर्ग समूह बन गए। अब हम इस अलग-अलग वर्ग समूह में से थोड़े-थोड़े न्यादर्शों का अगर चयन करेंगे तो एक बहुत बड़ा वर्ग, एक बहुत बड़ा न्यादर्श हमारे सामने निकल कर आएगा। तो सीधी सी बात है, अगर वर्गों की संख्या अधिक है तो न्यादर्श का आकार बड़ा होगा। इसके विपरीत अगर वर्ग कम है, जैसे सिर्फ पुरुषों पर अनुसंधान करना था तो सजातीय है, सिर्फ एक पुरुषों में से कुछ पुरुषों का चयन हम कर लेंगे, तो यहाँ पर न्यादर्श का आकार जो होगा वो छोटा होगा। यानी कि वर्ग अगर बड़ा है तो न्यादर्श भी बड़ा होगा और वर्ग अगर छोटा है तो न्यादर्श का आकार भी छोटा होगा। इसी तरह से एक और तत्व है अनुसंधान की प्रकृति। अनुसंधान की प्रकृति भी न्यादर्श के आकार को कहीं ना कहीं प्रभावित करती है। अगर देखा जाए तो जो अनुसंधान लंबे समय तक के लिए चलते हैं, उन अनुसंधानों पर अगर बड़ा न्यादर्श हम बड़े न्यादर्श के अनुसंधान के आधार पर अगर हम अनुसंधान करते हैं तो वो अनुपयुक्त होता है, क्योंकि उस दशा में लंबे समय तक हमको उस पर श्रम, लंबे समय तक धन का व्यय और समय लंबा है ही, तो बड़ा न्यादर्श इस कंडीशन में अनुपयुक्त होता है। जो अनुसंधान बहुत लंबे चलते हैं उनमें बड़े न्यादर्श को लेकर चलना काफी कठिन होता है। लेकिन जाहिर सी बात है कि लंबा चलने वाला जो अनुसंधान होता है उसके न्यादर्श भी बड़े आकार के होते हैं। इसके विपरीत अगर हम बात करें, जो अनुसंधान छोटे से समय के लिए होते हैं, थोड़े समय के लिए होते हैं, उनमें अगर हम बड़ा न्यादर्श लेते हैं, उनके लिए अगर हम बड़े न्यादर्श का चयन कर लेते हैं तो वो उसके लिए उपयुक्त होता है। क्यों उपयुक्त होता है? क्योंकि कम समय के लिए है, न्यादर्श का आकार काफ़ी बड़ा है, उस बड़े न्यादर्श के आधार पर हम बहुत अच्छे से उन समस्याओं का या जिस पर हम अनुसंधान कर रहे हैं उसका विश्लेषण हम बहुत आसानी से कर सकते हैं, गहन अध्ययन हम उस पर कर सकते हैं। तो एक जो अनुसंधान की प्रकृति होती है वो भी कहीं ना कहीं अनुसंधान के अंतर्गत जो हम न्यादर्श का चयन करते हैं उसके आकार को, बड़ा है न्यादर्श कि छोटा है न्यादर्श, इसको प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करती है। तो ये थे न्यादर्श के आकार को प्रभावित करने वाले तत्व। अब कुछ ऐसे कारण भी होते हैं जिनके कारण न्यादर्श का जो आकार होता है वो प्रभावित हो सकता है। जैसे कुछ व्यवहारिक कारण हैं, यानी कि अगर हम अनुसंधान करते हैं तो जाहिर सी बात है कि समय, श्रम, धन या एक कार्यकुशलता की बहुत ज़रूरत होती है। अगर ये सारे तत्व हमारे पास पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हैं तो हम बड़े न्यादर्श का चयन करें, ये ज़्यादा अच्छी बात होगी, क्योंकि बड़े न्यादर्श का चयन करके हम ज़्यादा वास्तविकता से रिजल्ट को अपने प्राप्त कर पाएंगे। लेकिन अगर इन सब का अभाव है तो प्रयास करना चाहिए कि न्यादर्श का जो आकार है वो छोटा ही रखा जाए। इसी तरह अगर हम परिशुद्धता की बात करें तो कई बार हमारे मन में ये धारणा रहती है कि अगर हम बड़ा न्यादर्श लेते हैं तो जो परिणाम आएंगे वो ज़्यादा शुद्ध होंगे, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है, क्योंकि अगर हम बड़े न्यादर्श का चयन कर तो लेते हैं लेकिन उसका विश्लेषण सही तरीके से नहीं कर पाते, तो जाहिर सी बात है कि बहुत सारे गलत परिणाम उसमें से निकल के हमारे पास आते हैं। तो परिशुद्धता के कारण बड़े न्यादर्श का चयन कर लेना भी गलत है। इसके अपेक्षा अगर हम छोटे न्यादर्श का चयन करते हैं तो हम उसका बारीकी से बहुत अच्छे से विश्लेषण कर पाते हैं।
दूसरी एक बात यह है कि प्रश्नावली का आकार भी प्रभावित कर सकता है न्यादर्श के आकार को। प्रश्नावली का आकार अगर समुचित रूप से है, उचित है, जितना होना चाहिए वैसा है, तो वो न्यादर्श के लिए पर्याप्त आकार देता है। अगर बड़े न्यादर्श की जरूरत है तो हम प्रश्नावली के आधार पर बड़े न्यादर्श ले सकते हैं, ज़्यादा लोगों से प्रश्नावली भरवा सकते हैं। और अगर प्रश्नावली के आकार में किसी प्रकार की त्रुटि है तो कहीं ना कहीं वो न्यादर्श के आकार में भी कमी ला सकता है। जैसे प्रश्नावली का जो आकार है उसमें जो सूचनाएं दी होती हैं वो उद्देश्यपूर्ण हो, यानी कि कैसे प्रश्नावली को भरना है, किस तरह से भरना है, जैसे कि हमने पहले भी प्रश्नावली के बारे में पढ़ा है, वो सारी जानकारी होनी चाहिए। प्रश्न जो है उसमें वो सरल, छोटे और स्पष्ट होने चाहिए कि पढ़ने वाले को, जो व्यक्ति प्रश्नावली भर रहा है उसको आसानी से समझ में आ जाए। साथ ही सरल प्रश्न होने चाहिए, निश्चित क्रम होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें अगर होती है किसी प्रश्नावली में तो प्रश्नावली का एक उचित आकार, प्रश्नावली के आधार पर हम न्यादर्श का एक उचित आकार ले सकते हैं। तो ये सारी बातें थी न्यादर्श के आकार को प्रभावित करने वाली। अब अगर हम बहुस्तरीय निदर्शन की बात करें तो बहुस्तरीय निदर्शन जैसे कि नाम से स्पष्ट है कि बहुत से स्तरों के आधार पर हो सकता है और दूसरा ये क्षेत्रीय स्तर पर भी हो सकता है। एक उदाहरण से इसको बहुत अच्छे से हम हम समझ सकते हैं। अगर हम रायपुर शहर में स्वच्छता के विषय पर कोई सर्वे करते हैं तो क्योंकि हम क्षेत्रीय निदर्शन की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हम रायपुर शहर को दो भागों में बांट देंगे, ग्रामीण क्षेत्र और शहरी क्षेत्र। अब इसके अंदर भी बहुत से वर्गीकरण होंगे। जैसे ग्रामीण क्षेत्र में हम बहुत सारे गांव को ले सकते हैं अलग-अलग स्तर मानकर, उन गांवों के भी हम अलग-अलग क्षेत्र, पंचायत क्षेत्र के आधार पर हम उनको फिर से वर्गीकृत कर सकते हैं। वैसे ही शहर की अगर हम बात करें तो एक बड़े क्षेत्र को ना लेकर शहरी क्षेत्रों को कई छोटे-छोटे क्षेत्रों में हम विभाजित कर सकते हैं, या फिर हम वार्ड संख्या के आधार पर उसका विभाजन कर सकते हैं। और ये जो हमने प्रत्येक स्तर निर्धारित किए हैं, इन अलग-अलग स्तरों में से आवश्यकता के अनुसार हम छोटे-छोटे न्यादर्शों का चयन कर सकते हैं। तो क्योंकि ये जो न्यादर्श का चयन है ये स्तर के अनुरूप या क्षेत्रीय स्तर के आधार पर किया गया, इसलिए बहुस्तरीय निदर्शन कहलाता है। ऐसे ही अगर हम नॉन रैंडम सैंपलिंग की बात करें, अभी तक हमने जो पॉइंट्स देखे वो रैंडम सैंपलिंग यानी कि दैव निदर्शन की बात कर रहे थे हम। अब हम इसके दूसरे भाग यानी अदैव निदर्शन नॉन रैंडम सैंपलिंग की अगर हम बात करते हैं तो इसमें कौन-कौन सी विधियां आती है। सबसे पहले हम सविचार निदर्शन करते हैं।
नाम से ही स्पष्ट है कि वो दैव निदर्शन था, यानी रैंडम था, वहाँ पे किसी प्रकार के विचार, सोच, किसी भी प्रकार के नियम, सिद्धांत को हम कहीं फॉलो नहीं कर रहे थे। अब क्योंकि हम अदैव निदर्शन में आ गए हैं, नॉन रैंडम, यानी कि यहाँ पर हमको कुछ सोच समझ कर करना है, इसलिए इसका पहला भाग आता है सविचार निदर्शन। सविचार निदर्शन जिसे नाम से स्पष्ट है, विचार करके, जानबूझकर या किसी उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए हमको उस समूह में से न्यादर्श का चयन करना है। दूसरी बात, अगर हम सविचार निदर्शन को और अच्छे से समझने के लिए करें तो हम एडोल्फ जेंसन की परिभाषा का अध्ययन कर सकते हैं। एडोल्फ जेंसन के अनुसार सविचार निदर्शन से तात्पर्य इकाइयों के समूह को इस प्रकार चुनने से है कि चुने हुए वर्ग मिलकर जहां तक हो सके वही औसत का अनुपात प्रदान करें। यानी कि इस तरह से हमको उसको स्तर के आधार पर विभाजित करके चयन करना है कि जो हमको अनुसंधान के लिए एक एवरेज न्यादर्श चाहिए था या जो अनुपातिक न्यादर्श चाहिए था वो हमको आसानी से मिल सके। सविचार निदर्शन के लिए अगर अब हम इसकी विशेषताओं की बात करें तो हम देखते हैं कि ये जो निदर्शन होता है इसमें प्रतिनिधि न्यादर्श का चयन किया जाता है। भले ही सोच विचार कर, सोच समझ कर, जानबूझकर किया जाए, लेकिन फिर भी एक प्रतिनिधि यानी एक न्यादर्श का चयन समग्र के प्रतिनिधि के रूप में यहाँ पर भी किया जाता है। वैसे ही अगर हम बात करें इसके दूसरी विशेषता की तो हम देखते हैं कि ये समग्र की प्रकृति के अनुसार चयन करता है। अब समग्र की प्रकृति हमने देखी दो प्रकार की होती है, या तो वो सजातीय होता है यानी कि एक ही तरह के लोग उसमें रहते हैं, और दूसरा या तो ये विजातीय होता है, मतलब अलग-अलग तरह के, अलग-अलग प्रकृति, अलग-अलग लिंग के लोग उसमें रहते हैं। तो क्या है उसकी प्रकृति, सजातीय है या विजातीय, उसके आधार पर ये न्यादर्श का चयन करता है। तीसरी अगर हम इसकी विशेषता की बात करें तो हमको यहाँ पर जो चुनने वाला व्यक्ति है, समग्र में से जो न्यादर्श को चुन रहा है, अब क्योंकि वो सविचार है, वो सोच विचार का चुन रहा है, तो पक्षपात ना हो इस बात का पूरा प्रयास करना चाहिए। ऐसी धारणा से ही हमको चयन करना चाहिए कि किसी प्रकार से किसी के साथ पक्षपात ना हो। अगली एक बात इसमें और आती है कि इसके कुछ दोष भी हैं। अब क्योंकि सविचार हम निदर्शन कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं पक्षपात की भावना आ सकती है। दूसरा एक महत्वपूर्ण दोष ये है कि अगर सोच विचार के चयन करना है न्यादर्श का, तो सोच या विचार हम तभी कर पाएंगे जब हमको पहले से उस समूह के बारे में पूरी जानकारी हो, लेकिन व्यवहारिक जीवन में ऐसा होता नहीं है। तो अगर सविचार निदर्शन आपको प्रयोग में लाना है तो जाहिर सी बात है कि उस समूह की जानकारी आपको पहले से होनी चाहिए। ये इसका एक सबसे बड़ा दोष है।
अब इसके आगे हम नॉन रैंडम सैंपलिंग के ही अंतर्गत बात करते हैं कोटा या अभ्यंश निदर्शन की। बहुत सिंपल सा है कोटा या अभ्यंश निदर्शन। इसमें क्षेत्रों को अलग-अलग वर्ग में विभाजित कर दिया जाता है। प्रत्येक वर्ग के लिए एक-एक प्रतिनिधि का चयन कर दिया जाता है और जिस प्रतिनिधि का चयन जिस क्षेत्र के लिए किया गया है वो प्रतिनिधि उस क्षेत्र से दैव निदर्शन है, सिंपल रैंडम सैंपलिंग के आधार पर वो डाटा वहाँ से एकत्र कर लेता है, यानी कि न्यादर्शों को वो एकत्रित कर लेता है। तो ये कोटा या अभ्यंश जो निदर्शन है बहुत सिंपल सा, सा निदर्शन है ये। वैसे ही अगर हम बात करें इसके अगले भाग की, अगली विधि की, तो सुविधाजनक निदर्शन, नाम से ही स्पष्ट है सुविधाजनक। बहुत ज्यादा इस विषय पे हमको बात करने की आवश्यकता नहीं है। जो न्यादर्श का चयन करता होता है वो अपनी सुविधा के अनुसार अनुसंधान के क्षेत्र का निर्धारण करता है और उसको जो विधि उपयुक्त लगती है प्रकृति के आधार पर सजातीयता या विजातीयता को तो वो ध्यान में रखेगा ही, और उसके आधार पर वो न्यादर्शों का चयन अपनी सुविधा अनुसार कर सकता है। तो अभी तक हमने देखा कि न्यादर्श के कौन-कौन से प्रकार होते हैं। मुख्य रूप से हमने दो प्रकार को देखा, दैव निदर्शन और अदैव निदर्शन, और उसके अंतर्गत हमने बहुत से विधियों का अध्ययन किया। अब हम निदर्शन के आधार के बारे में जानेंगे। निदर्शन के आधार की अगर हम बात करें तो ये मुख्य रूप से दो चीजों पर आधारित है। एक जो इसका नियम है इसे हम कहेंगे सांख्यिकीय नियमितता नियम और दूसरा है महांक जड़ता नियम। पहले नियम यानी कि सांख्यिकीय नियमितता नियम की अगर हम बात करें तो ये नियम पूरी तरह से प्रायिकता यानी कि संभावना के सिद्धांत पर आधारित है। जैसा कि हमने इस अध्याय के प्रारंभ में भी पढ़ा था कि अगर हम न्यादर्श के चयन की बात करते हैं तो यहाँ पर हमको जितनी भी इकाइयों का हम समूह बनाए हैं और समूह में से हम चयन करते हैं तो प्रत्येक इकाई के चयन हो जाने की समान संभावना है। प्रायिकता का नियम यही कहता है। तो ये जो सांख्यिकीय नियमितता का नियम है ये क्योंकि मूलतः प्रायिकता के नियम पर ही आधारित है, यानी कि इस नियम के अकॉर्डिंग भी अगर हम न्यादर्श का चयन करते हैं तो उस समूह में जितनी इकाइयां हैं सबके चयन हो जाने की, चयनित हो जाने की समान संभावनाएं होती हैं। दूसरा नियम जो है महांक जड़ता नियम। महांक जड़ता नियम जो है ये पूरी तरह से सांख्यिकीय नियमितता नियम पर आधारित है।
अब चूँकि सांख्यिकीय नियमितता नियम जो है वो पूरी तरीके से प्रायिकता पर आधारित है, तो कहीं ना कहीं प्रायिकता का जो नियम है वो ही महांक जड़ता नियम पर आधार, वो ही महांक जड़ता नियम को इफेक्ट करता है, प्रभावित करता है। अगर हम एक परिभाषा देखें बाउले की तो और अच्छे से हम महांक जड़ता नियम को समझ पाएँगे। बाउले के अनुसार एक समूह की व्यक्तिगत इकाइयाँ लगातार बदलती हैं, लेकिन समस्त समूह की इकाइयों में परिवर्तन धीरे-धीरे होता है। कहने का मतलब ये है कि अगर न्यादर्श जो है वो छोटा है तो उसके आधार पर हम जो आउटपुट निकालेंगे, जो हम उसके परिणाम निकालेंगे, वो इतने धीरे-धीरे परिवर्तित होंगे या नहीं। लेकिन अगर हम समूह की बात करें, अगर हम पूरे समूह की बात करें तो वो बहुत धीरे-धीरे परिवर्तित होगा। अब हम इसके अगले नियम की बात करते हैं, अल्पांक दृढ़ता नियम। अल्पांक दृढ़ता नियम कहता है कि न्यादर्श में जो इकाइयां चुनी जाती हैं वो विशिष्ट रूप से अल्प इकाइयां होती हैं, यानी कि अगर न्यादर्श का आकार परिवर्तित कर दिया जाए तो भी इनका जो अनुपात है वो जैसा का तैसा ही रहता है। एक एग्जाम्पल से इसको हम और अच्छे से समझेंगे। जैसे मान लीजिए 100 लोगों के एक समूह में 40 पुरुष और 60 महिलाएं हैं, तो इसका अनुपात हम निकालते हैं चार अनुपात छह। अगर न्यादर्श का आकार बढ़ जाता है, यानी कि 1000 महिला पुरुष में 400 पुरुष और 600 महिलाएं हैं, तो भी अगर हम इसका अनुपात निकालेंगे तो चार अनुपात छह ही रहेगा। यानी कि व्यक्तियों की संख्या, समूह के सदस्यों की संख्या कितनी भी हो जाए, न्यादर्श कितना भी बड़ा हो जाए, आपको पुराने अनुपात के आधार पर ही समूह की विजातीयता का विभाजन करना है। ये तो थी निदर्शन के आधारों की बात। अब हम बात करते हैं सांख्यिकीय त्रुटियों की। त्रुटि यानी कि गलती। साधारण बोलचाल की भाषा में हम त्रुटि शब्द का उपयोग गणितीय त्रुटि के लिए करते हैं। जैसे पंद्रह के जगह पर हम इक्यावन लिख दिए, कहीं गणित की कैलकुलेशन में हम गलत कर दिए, जोड़ घटाना में हमने गलत कर दिया, तो ये सब जो त्रुटियाँ होती है वो गणितीय त्रुटियों के अंतर्गत आती है। लेकिन बात अगर हम सांख्यिकीय त्रुटियों की करते हैं तो ये गणितीय त्रुटियों से थोड़ी भिन्न होती है। यानी कि कहीं पे समूह जो था वो विजातीय था, अगर समूह विजातीय था तो हम सरल दैव निदर्शन वहाँ नहीं लगा सकते थे, हमको स्तरीय दैव निदर्शन वहाँ लगाना था या किसी भी निर्बाध दैव निदर्शन का हमको प्रयोग करना था, जितना कि हमने अभी तक के अध्याय में अध्ययन किया है उसके आधार पर। लेकिन विजातीय समूह के लिए हमने सरल दैव निदर्शन चुना। अब यहाँ पर न्यादर्श जो निकल कर आएगा वो कहीं ना कहीं गलत होगा। तो ये जो गलती हुई ये सांख्यिकी की गलती थी। यहाँ पर इस गलती को सांख्यिकीय भाषा में त्रुटि कहा जाएगा। अब हम त्रुटि के स्रोतों की बात करें तो सबसे पहले आता है मूल त्रुटि। मूल त्रुटियाँ क्यों होती हैं, आइए देखते हैं। पक्षपातपूर्ण रवैये के कारण। हमने अभी तक देखा कि सविचार निदर्शन है, कोई उद्देश्यपूर्ण अगर हम निदर्शन करते हैं तो पक्षपात नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, ये हम बार-बार पढ़ रहे हैं, लेकिन फिर भी पक्षपात किया जाता है। तो जो न्यादर्श हमको मिला है वो कहीं ना कहीं त्रुटिपूर्ण होगा या परिभाषा दोषपूर्ण है। विधियों के अर्थ को, विधियों के नियम को सही से भली भांति नहीं समझा गया है। अब यहाँ पर जो कैलकुलेशन की जाएगी वो नियमतः गलत होगी। तो यहाँ पे जो गलतियाँ हुई वो मूल त्रुटि कहलाएँगी। इसी तरह जोड़ तोड़ की त्रुटि, जैसे कि नाम से स्पष्ट है, जोड़ घटाना कहीं गलत हो गया, प्रतिशत निकालते समय कहीं गलती कर दी गई। अभी मैंने आपको बहुत सारे एग्जाम्पल बताए कि अनुपातिक अनु, आ, में कैसे हम निकालते हैं निदर्शन को, वहाँ पे आपने अनुपात की गणना करने में कहीं गलती कर दी। भारित निदर्शन का हम प्रयोग कर रहे हैं, वहाँ पर हमने बराबर बराबर भागों में बांटने में कोई त्रुटि कर दी। तो यहाँ पर जो गलती होगी उसे हम सांख्यिकी की भाषा में जोड़ तोड़ संबंधी त्रुटि कहेंगे। ठीक इसी प्रकार अपर्याप्तता के कारण भी कुछ त्रुटियाँ होती हैं। हम जब न्यादर्श का चयन करते हैं तो हम अपने अनुसंधान का क्षेत्र देखते हैं और उसके आधार पर हम देखते हैं कि बड़ा न्यादर्श लिया जाए या छोटा न्यादर्श लिया जाए। कई बार हम न्यादर्श का आकार इतना छोटा ले लेते हैं कि जो जानकारी हमको मिलनी चाहिए थी वो वास्तव में नहीं मिल पाती। तो बहुत से नियमों, सिद्धांतों या न्यादर्शों के आकार की अपर्याप्तता के कारण ये त्रुटियाँ हो जाती हैं। वैसे ही एक त्रुटि होती है निर्वचन संबंधी। आंकड़ों का संकलन कर लेने के बाद उनका व्यवस्थीकरण करते हैं, हमने पहले अध्याय में देखा। वर्गीकरण करने के बाद हम सारणीयन करते हैं, ग्राफिकल जो उसके मेथड्स होते हैं उनका हम प्रयोग करते हैं और अंत में हम उसका निर्वचन करते हैं। निर्वचन या विश्लेषण अपने आप में एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है, लेकिन अगर यहाँ पर किसी प्रकार की त्रुटि हो गई तो हमारे जो आंकड़े, हमारे जो आंसर निकल कर आएगा अनुसंधान का, वो कहीं ना कहीं गलत हो जाएगा। तो यहाँ इस कारण से जो त्रुटि हुई उसको हम कहेंगे निर्वचन संबंधी त्रुटियां। ये थी सामान्य त्रुटियों की बात। अब हम दो प्रकार की त्रुटियों को और देखेंगे यहाँ पर। निदर्शन संबंधी त्रुटि। निदर्शन संबंधी त्रुटियों की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम निदर्शन में जब हम न्यादर्शों का चयन करते हैं तो कुछ इकाइयों का ही चयन करते हैं हम और उसके आधार पर समग्र की गणना करते हैं। जैसे 50 विद्यार्थियों की एक कक्षा में हमने पांच लड़कों और पांच लड़कियों का चयन किया, लेकिन जब हम संगणना विधि के आधार पर अनुसंधान करते हैं, हमने इसके पहले संगणना विधि के बारे में काफ़ी विस्तार से जाना। जब हम संगणना विधि के आधार पर अनुसंधान करते हैं तो हम यहाँ पर 50 पूरे के पूरे 50 विद्यार्थियों से प्रश्नावली भरवाते हैं और उनका हम ओपिनियन जो है वो लेते हैं। तो जाहिर सी बात है कि 50 में से 20 विद्यार्थियों से प्रश्नावली बनाकर रिजल्ट निकालना या फिर पूरे के पूरे 50 से प्रश्नावली भराकर रिजल्ट निकालना, दोनों में कहीं ना कहीं अंतर तो आएगा ही। तो ये जो डिफरेंस आता है संगणना विधि के अनुसार से अनुसंधान करने पर और निदर्शन विधि के आधार पर अनुसंधान करने पर, दोनों में जो अंतर आता है वास्तव में वही निदर्शन त्रुटियां कहलाती है। दूसरे शब्दों में हम इसको लिख सकते हैं, निदर्शन त्रुटि बराबर वास्तविक मूल्य माइनस निदर्शन मूल्य। वास्तविक मूल्य यानी कि संगणना विधि के आधार पर अनुसंधान करने पर जो हमें प्राप्त हुआ और माइनस निदर्शन मूल्य, दोनों को अगर हम घटाएं तो वास्तव में जो दोनों के बीच का जो अंतर है वो निदर्शन त्रुटि कहलाएगा। इसी तरह अगर हम गैर निदर्शन त्रुटियों की बात करें तो गैर निदर्शन त्रुटि के बारे में चाहे वो न्यादर्श के चयन से हो या वो संगणना विधि से हो, किसी भी तरह से हो सकती है। इनका अपना कोई मूल कारण नहीं होता। हो सकता है कि विधियों की सही जानकारी ना हो या हो सकता है कि सांख्यिकी उपकरणों का गलत प्रयोग किया गया हो, किसी भी कारण से ये त्रुटियां हो सकती है। तो इन त्रुटियों को हम गैर निदर्शन त्रुटियां कहते हैं। हमने देखा कि निदर्शन यानी कि इन प्रक्रियाओं के द्वारा हम किस प्रकार एक समग्र का अध्ययन थोड़ी सी इकाइयों के अध्ययन के द्वारा कर सकते हैं। ये सारी जो इकाइयाँ होती हैं ये समंकों के संकलन के आधार के लिए होती है, यानी कि वास्तव में ये आंकड़ों के संकलन की एक विधियां हैं।